देखिए, लॉकडाउन में सबसे ज़्यादा प्रभावित शॉप्स होंगी। दुकानें जैसे 10 बजे तक 9 बजे तक खुलने के स्थान पे हम लोग 8 बजे तक अभी रखेंगे। अगल बगल की दुकानों को भी, दो दुकानों को भी हम लोग सील कर देंगे। रेस्टोरेंट में हम लोग इन हाउस डाइनिंग पहले के जैसे बंद रखेंगे।
नमस्कार, मैं विकास कुमार। आज सुबह हमने खबर चलाई थी कि शुक्रवार देर शाम लॉकडाउन कटिहार में लगाया जाएगा। अकॉर्डिंग टू सोर्सेस हमने ये खबर चलाई थी। तो आज शुक्रवार का जो है वो देर शाम हो चुका है और अभी हम मौजूद हैं कटिहार के डीएम कँवल तनुज जी के साथ और हम सीधे जानते हैं कि ये लॉकडाउन जो लगाया जाएगा उसके क्या पैमाने तय किए गए हैं, क्या दिशा निर्देश तय किए गए हैं। हम सीधे कटिहार के डीएम कँवल तनुज जी से बात करते हैं। सबसे पहले सर बहुत बहुत धन्यवाद आपको इस वक्त हमें समय देने के लिए आपके बिजी समय में से। सर, ये जो लॉकडाउन लगाया जाएगा शुक्रवार आज देर शाम है, अकॉर्डिंग टू सोर्सेस हमने खबर चलाई है, क्या है सर पूरा इसमें?
ये आप लोगों ने चलाया था सुबह। देखिए, विगत दो तीन दिनों से कई ज़िलों में लॉकडाउन धीरे धीरे करके लगाया गया है और इसकी खबरें आ भी रही हैं। तो स्वाभाविक है यहाँ भी विकल्प देखा जा रहा है, क्योंकि जिस प्रकार से कोरोना का संक्रमण फैलने की बात हो रही है, तो उस हिसाब से उसकी कड़ी को तोड़ने के लिए लॉकडाउन एक विकल्प अवश्य है। लेकिन हमें ये देखना है कि <clears throat> हम लोगों के डिस्ट्रिक्ट में क्या स्टेटस है और इसमें कोई दो राय नहीं है कि लॉकडाउन के विकल्प पे हम लोग विचार कर रहे हैं और लगातार दो दिन से हम लोग नज़र रखे हैं बाकी ज़िलों का क्या इंसिडेंस है और यहाँ का क्या है, और परिस्थिति पे नज़र बनी हुई है, कैलकुलेशंस चल रही हैं और पूरी तरह लॉकडाउन तो नहीं, लेकिन एक हम लोग कुछ रेस्ट्रिक्टेड एक ऑर्डर ज़रूर निकाल रहे हैं। वो आज शाम की परिस्थिति के हिसाब से, शाम को जो हम लोगों के पास आंकड़े आए हैं तो सारी डिटेल तो संभवतः डिस्कस नहीं हो पाएगी, लेकिन मोटा मोटी कुल 6,761 टेस्ट हुए हैं, 431 पॉजिटिव केसेस हैं, चौरानवे हमारे एक्टिव केसेस थे। और शाम को जैसे ही अभी मैं बात कर रहा हूँ तो मुझे थोड़ी देर पहले, लगभग एक डेढ़ घंटा पहले अभी जो फिगर आए हैं मेरे पास, इन चौरानवे में से 25 और डिस्चार्ज होने वाले हैं। तो इस प्रकार से 69 एक्टिव केसेस हमारे कटिहार में हो जाएंगे। तो 69 एक्टिव केसेस चूँकि अभी की स्थिति है, तो लॉकडाउन लगाने का अभी कोई ऐसी कोई अर्जेंसी हम लोगों को नहीं दिख रही है, जो जब मैं अभी बात कर रहा हूँ तो ये हम लोगों का निर्णय है। हाँ, कुछ रेस्ट्रिक्शंस और लगने। अब ये भी देखना है कि यहाँ पे अभी कंट्रोल्ड कैसे है। आप अगर देखें तो जो एवरेज दर है स्टेट का, उसके हिसाब से कटिहार में काफ़ी संतुलित है।
एकदम से बड़ा विस्फोट अभी तक हम लोगों ने नहीं देखा है सबकी शुभकामनाओं से। तो इसलिए अभी कोई पैनिक की बात नहीं, मैं पहले दिन से कह रहा हूँ कि पैनिक की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं, आज भी मैं उस बात को कह रहा हूँ। हाँ, ये ये भी हम लोगों को देखना होगा कि ये संक्रमण, अब जैसे मैं अगर फिगर देखूंगा तो पंद्रह अभी शाम को हमारे यहाँ पे केसेस आए हैं, तो हम लोगों ने 170 टेस्ट किए, अभी 15 आए हैं और बीच में ऐसे भी दिन रहे हैं जहाँ पे शून्य हम लोगों के टेस्ट पॉजिटिव आए हैं। तो हम लोगों को ये देखना है कि यहाँ मास्क का कल्चर अच्छा अभी हम लोगों का चल रहा है। स्वाभाविक है कहीं कहीं उल्लंघन हो रहा होगा, मैं ये नहीं कहता हूँ, लेकिन दिल्ली से भी टीम आई जो सीनियर आईएएस अफसर और स्वास्थ्य विभाग के लोग आए थे, वो लोग भी यहाँ पे रहे, अपनी इच्छा से किसी गांव में गए और वहाँ सब लोग मास्क का व्यवहार कर रहे थे। तो यहाँ पे अभी स्थिति नियंत्रण में है, हम लोग फिर भी नज़र रखेंगे और लॉकडाउन का विकल्प बहुत सोच समझ के हर चीज़ कैलकुलेट करके वो निर्णय लिया जाएगा अगर आवश्यकता पड़ी, और ये ध्यान रखा जाएगा कि किसी तरह की <clears throat> किसी को कोई समस्या ना हो। आ, कुछ ऑर्डर हम लोग अभी जो निकाल रहे हैं <clears throat> उसमें कुछ रेस्ट्रिक्शंस करेंगे। लॉकडाउन वाला ये स्थिति नहीं, मैं पुनः कह रहा हूँ, लेकिन कुछ रेस्ट्रिक्शंस हम लोग ज़रूर करेंगे। दुकानें जैसे 10 बजे तक 9 बजे तक खुलने के स्थान पे हम लोग 8 बजे तक अभी रखेंगे। <clears throat> उसके अलावा मेन हम लोग जो शॉपकीपर्स हैं, देखिए लॉकडाउन में सबसे ज़्यादा प्रभावित शॉप्स होंगी, तो जो दुकानदार हैं, व्यवसायी बंधु हमारे, उनको दिक्कत होगी, तो इसलिए जिम्मेदारी भी हम उन्हीं पे डाल रहे हैं कि आप चाहें तो लॉकडाउन की के निर्णय को <clears throat> रोक सकते हैं। आप अपनी दुकानों पे अनुशासन कर लीजिए। आप आ, हम लोग अभी जब मास्क के लिए फ़ाइन करने निकले थे तो हम लोगों ने देखा कि दुकान के बाहर दुकान के ही कर्मी लोग झुंड में खड़े हुए हैं या कोई ग्राहक है अनावश्यक खड़े हैं और मास्क नहीं पहने हैं। तो ये हम लोग एक डायरेक्शन अभी निकाल रहे हैं कि अगर बाहर भीड़ है किसी दुकान के, झुंड है और अगर कर्मी है, खुद दुकान के ही कर्मी हैं, तो हम लोग उस दुकान को हफ्ते भर के लिए सील कर देंगे और उन पे हम लोग पेनल्टी इम्पोज करेंगे। और ये भी इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं कि अगर बाहर इस प्रकार का झुंड है किसी दुकान के, तो अगल बगल की दुकानों को भी, दो दुकानों को भी हम लोग सील कर देंगे एक हफ्ते के लिए, क्योंकि एक दूसरे पे पीयर प्रेशर होना है, एक दूसरे पे हमें प्रेशर भी देना है, सामाजिक प्रेशर देना है कि लॉकडाउन से सिर्फ वो दुकान प्रभावित नहीं होगी जिसके बाहर आदमी खड़े हैं, बल्कि लॉकडाउन से सब लोग प्रभावित होंगे। इसलिए सबकी जिम्मेदारी है कि किसी भी दुकान के सामने इस प्रकार का उल्लंघन ना हो। इसके अलावा रेस्टोरेंट में हम लोग इन हाउस डाइनिंग पहले के जैसे बंद रखेंगे और विवाह में कोई किसी को अगर बैंक्वेट हॉल को या किसी को आयोजन करना है तो उसकी पहले से जानकारी थाना को देनी होगी, पचास से ज़्यादा लोग इकट्ठे नहीं रहेंगे। तो इस प्रकार से कुछ हम लोग शर्तें लगा रहे हैं। अभी लॉकडाउन का की स्थिति यहाँ नहीं है और अगर हम सब कटिहारवासी अनुशासन में रहेंगे, अपनी चिंता करेंगे और अपने समाज की चिंता करेंगे तो मैं समझता हूँ शायद ऐसी नौबत ना भी आए।
जी थैंक you sir. तो ये थे कटिहार के डीएम कँवल तनुज, जिनका कहना है कि कुछ पाबंदियाँ लगाई गई हैं, संपूर्ण लॉकडाउन नहीं किया जा रहा है, कुछ पाबंदियाँ आज देर शाम जारी की गई हैं। जो आदेश जारी किया गया है उसमें ये है कि अगर आप दुकानदार हैं और आपके दुकानों के बाहर अगर भीड़ इकट्ठा होती है, या आपके स्टाफ के हो या कस्टमर के हो, तो आपके अगल-बगल के दो दुकानों पर पेनाल्टी लगाई जाएगी या दो दुकानों पर कार्रवाई की जाएगी। तो ये थी अभी तक की सबसे बड़ी अपडेट कि पूर्ण लॉक तरीके से, जो पूरे तरीके से लॉकडाउन नहीं किया जा रहा है, लेकिन कुछ पाबंदियां बढ़ाई गई हैं। अपने सहयोगी इमरान के साथ विकास कुमार ओझा, Times NEWS KATIHAR.